सब्सक्राइब करें ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहें मेरे कई सारी दोस्तों नहीं कमेंट किया था कि सर्थ BSC Biology के वीडियो बराइए कि BSC Biology से पढ़ने पे क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या नुक्सान है, किस फिल्ड में जा सकते हैं, क्या करियर आप्सन हो सकते हैं तो इस पूरी वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि BSC Biology से पढ़ने के क्या-क्या फायदे हैं तो बने रहे इस पूरे वीडियो, पूरे वीडियो ज़रूर देखेगा, तभी आपको समझ में आएगा कि BSC Biology से पढ़ने के क्या-क्या फायदे हैं, तो दोस्तों जैसे हम लोग 12 करते हैं, 12 हम लोग जब मैं UP Board में था, तो उसमें ये था कि 10 के बास से डिसाइड होता था, एक बंदा इंजीनियर बनेगा, IS बनेगा, PCS बनेगा, डॉक्टर बनेगा, क्या बनेगा, माबाप, घर वाले और बच्चा खुद ये डिसाइड कर लेता है, तो जो साइंस ग्रूप से पढ़ते हैं, वो जाते हैं टेचिंग लाइन में, और जो बाइलोजी से पढ़ते ह जाते हैं, वो जाते हैं, मेडिकल फिल्ड में, तो सेम कुश्चन अब उठता है कि BSC बाइलोजी क्यों लोग करते हैं, BSC बाइलोजी, देखो आप एक डॉक्टर बनना चाहते हो न, तो 12th criteria जो 12th रखी गई है, वो सही है, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप BSC भी करकर के ड hard work, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि CPMT, AIPMT, AIMS, जो भी डॉक्ट मेडिकल के exam होते हैं, entrance exam, उनको crack करना इतना आसान नहीं है, आसान नहीं है in the sense कि seatे कम है, number of people बहुत जादे हैं, मत्तब seatे बहुत limited हैं, और low बहुत जादे हैं, और उसको crack करने के बाद आपको, अगर आप आप फीज समझे लो, government एक डॉक्टर को बनाने के लिए बहुत सारे करोडों रुपए कर्च करती है, एक medical seat में एक डॉक्टर को पैदा करने के लिए, तो वहाँ पे अगर आप गॉर्मेंट कॉलेज में आ जाते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, बना private college में नॉर्मल पचास पचास लाग पर donation लगते हैं, तो वह चीजे आप अपने mindset से अटा दीजे कि donation दे करके admission लेने वाली बात, तो यहां पर हम career option बात करें हैं, BSC biology के बारे, BSC biology के करने के बात, आप girls जो हैं, वो nurse बन सकते हैं, nursing field में जा सकते हैं, nursing field में जाने पाद, वो government hospitals में भी job कर स सकते हैं, उसके अलावा, nursing भी लड़के हैं, nursing से related courses होता है, उसमें भी जा सकते हैं, BMS होता है, और I.U.B.J. वाले डॉक्टरी के courses होता हैं, उसमें आप जा सकते हो, उसके बाद dental वाले, जो BDS होते हैं, बैसले बैसले आप dental surgeon होते होते हैं, उसमें जा सकते हो, और BSC biology करने के बाद अधर जो गौर्वर्मेंट सेक्टर के एक्जाम है जैसे IES हो गया, PCS हो गया, Teaching Line हो गया, उसके बाद फिर आता है करियर ओप्षन कि आप SSC में जा सकते हो, Bank में जा सकते हो, मतलब दरवाजे खुले ही खुले हैं, आप लोगों मैं बता दूना कि सब लोग ये पूछ रहते हैं कि BSC Biology करना सही है, बिल्कुल सही है, मैंने बताया ना, पूरी वीडियो में मैंने आप लोगों को वो चीज़े बता दी है, इतने career option दे दी हैं, कि सायद आप खुद confused हो जाएंगे कि अब मैं किस field में जाओ, लेकिन confused होने कि कोई ज़रूत नहीं है, और वीडियो आप सही से देख लिया होगा आपने, तो आपको खुर समझ में आया गया होगा, कि BSC Biology से पढ़ने के बाद, आप कहां जा सकते हैं, और क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को like, share, comment करना ना भूलें, और first time चैनल पे आये होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी share जरूर के, thank you, जैहिंद, नमस्का दोस्तों.